हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। <clears throat> बच्चे, आपकी स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिख रहा है। ये क्वेश्चन रोटेशनल मैकेनिक्स का एक ठीक ठाक क्वेश्चन है, KVPY में आया हुआ था, शायद 2013 में समथिंग आया था। क्वेश्चन क्या कहता है एक बार देख लेते हैं, फिर हम देखते हैं इसका अप्रोच क्या हो सकता है। A bullet of mass m is fired horizontally into a large sphere of mass m, आपको दे रखा है। Assume capital M much much greater than small m and radius r resting on a smooth horizontal table, है ना। The bullet hits the sphere at a height h, यहाँ पे दिख रहा है, from the table and sticks to it surface. If the sphere starts rolling without slipping immediately on impact, then आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, हर एक ऑप्शन में एच बाई आर की बात करी गई है ना। ओके, अब एक चीज़ देखो कि <clears throat> इसमें जो जो चीज़ें दे रखी हैं हर एक इन्फॉर्मेशन कुछ ना कुछ आपको बताएगा। हम्म, कि जैसे कि जो मास है कैपिटल एम और स्मॉल एम से बहुत ज़्यादा है, और ये मास जो है इसे आफ्टर हिटिंग इट ये इससे uh, जो है स्टिक कर जाता है, इस, इसी में क्या होता है, रुक जाता है। तो अगर ये एम बहुत छोटा है इस कैपिटल एम के कंपैरिजन में, इसका मतलब ये है कि इस भाई साहब का जो अपना सेंटर या सेंटर ऑफ मास था, और आफ्टर दिस हिटिंग फिनोमिनन जो नया सेंटर ऑफ मास आएगा उसमें कोई बहुत ख़ास अंतर नहीं आएगा, क्योंकि ये बहुत छोटा है। इस बड़े से मास मैसिव सिस्टम में अगर छोटा सा मास अगर इस पर ऐड हो जाए तो भी इसका सेंटर ऑफ मास इधर उधर ज़्यादा खिसकने वाला नहीं है। अगर ये थोड़ा सा बहुत भी ठीक ठाक होता, सिग्निफिकेंट अमाउंट होता है इसके कंपैरिजन में, तो सेंटर ऑफ मास का नया लोकेशन आता, बट यहाँ पे सेंटर ऑफ मास आपका चेंज होने वाला नहीं है, हम ये मान के चलेंगे, ठीक है ना। That's why it is given कि एम जो है वो काफ़ी बड़ा है स्मॉल एम से। दूसरा देखिए आप लोग कि जब ये हिट करेगा इसको, है ना, जैसे मान लीजिए यहाँ पे हिट कर रहा है, तो ये स्मॉल एम इस पर नॉर्मल लगाएगा और ये जो कैपिटल एम है स्मॉल एम पे नॉर्मल इधर लगाएगा, सही है ना, दोनों नॉर्मल लगाएँगे। अगर आप इन्हें एज ए सिस्टम मानते हो, इस पूरे सिस्टम में कोई भी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्स नहीं आ रहा है, दिख रहा है क्या आपको? भाई इन दोनों का M G M G M G M G नीचे लग रहा होगा, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कुछ दिख ही नहीं रहा आपको। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन लगा सकते हैं नेक्स्ट डायरेक्शन, है कि नहीं। लेकिन अगर मान लो यहाँ पर फ्रिक्शन हो जाता है यहाँ पे, है ना, अगर मान लीजिए कि यहाँ पर क्या है, फ्रिक्शन आ गया, ये रफ सरफेस है, तो जैसे ही यहाँ पर आएगा तो यहाँ फ्रिक्शन भी आ जाएगा। तो अगर वो फ्रिक्शन आ गया तो फिर आप लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन नहीं लगाओगे, है ना, इसीलिए सरफेस को उसने स्मूथ माना है, ठीक है। तो ये हो गया स्मूथ सरफेस का रोल।
ओके, अब दूसरा देखो, अगेन हमने आपको दिखाया कि जो फोर्सेस लग रहे हैं इस पर, एक नॉर्मल जो स्मॉल एम पे लग रहा था ड्यू टू कैपिटल एम इधर लग रहा है, और एक नॉर्मल इधर लग रहा है कैपिटल एम पे due to small M, M वो इधर लग रहा है, ठीक है। ओके, इसके अलावा एम जी वगैरह लग रहे थे जो कि नॉन इम्पल्सिव फोर्सेस हैं, है? तो अगर आप इस पूरे सिस्टम पर किसी पॉइंट के अबाउट टॉर्क लिखोगे तो टॉर्क भी कितना आ जाएगा इस पर, किसी पॉइंट के अबाउट ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि हम नॉन इम्पल्सिव लोगों का देखेंगे नहीं, है ना। अच्छा, क्यों नहीं देख रहे हैं? क्योंकि नॉन इम्पल्सिव फोर्सेस जो भी हैं उनका जो इफ़ेक्ट आएगा वो इम्पल्सिव लोगों के कंपैरिजन में काफ़ी कम रहेगा, है ना। तो हम ये ऐसे भी सोच सकते हैं। तो पूरे सिस्टम का हम लोग एंगुलर मोमेंटम भी कंजर्व करा सकते हैं, और हम वो पॉइंट मानेंगे सेंटर ऑफ मास, है ना, ताकि अगर हमारे पास कोई ये अगर मान लीजिए ये सेंटर ऑफ मास हम मानते हो और इसका खुद का एक्सेलरेशन कुछ ना कुछ हो सकता है, तो जो भी इसका स्यूडो फोर्स आएगा वो इसी पॉइंट से पास करेगा, तो स्यूडो का टॉर्क हमें क्या मिल जाएगा, ज़ीरो मिल जाएगा। बात समझे क्या? तो हमने ये पॉइंट मान लिया कि ये पॉइंट ओ है और इस पॉइंट के अबाउट हमें क्या करना है, एंगुलर मोमेंटम कंजर्व करना है। तो दो बातें हमें करनी पड़ेंगी, एक लीनियर मोमेंटम कंजर्व करना है और एक एंगुलर मोमेंटम कंजर्व करना है। तो वो आइए वन बाई वन करते हैं। पहले लीनियर मोमेंटम कंजर्व करते हैं और ये हम मान के चल रहे हैं कि this is just after collision है and this is just before collision है। जस्ट बिफोर कोलिजन एम जो है वो you speed से हिट करने वाला होगा और आफ्टर कोलिजन इससे अटैच हो गया और पूरा सिस्टम जो है उसका एंगुलर वेलोसिटी भी कुछ है और उसका सेंटर का वेलोसिटी भी है, वी और ओमेगा, ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी और वी क्या है उसके सेंटर का वेलोसिटी है, ठीक है। तो चूंकि ये प्योर रोलिंग हो रही है तो मैं लिख सकता हूँ V is equal to R omega, है ना, क्योंकि ये जो सरफेस हमारा क्या फिक्स है ना, तो फिक्स सरफेस पर अगर कोई भी ऑब्जेक्ट रोल करता है, स्फेरिकल ऑब्जेक्ट, ये सिलेंडर हो, रिंग हो, डिस्क हो, स्फीयर हो, तो जो भी चीज़ें हैं तो ये अगर रोल कर रही हैं और फिक्स सरफेस पे है तो V is equal to R omega आप लिख सकते हो, ठीक है ना, प्योर रोलिंग कंडीशन में। तो ये हो गया। तो अगर मैं मोमेंटम कंजर्व करूंगा तो पूरे सिस्टम का mass into velocity of centre of mass, तो M plus M into M plus capital M into V, आपका ये बाद वाला हो जाएगा मोमेंटम, है ना, पूरे सिस्टम का। और पहले ये तो रेस्ट पर था, सिर्फ यही चल रहा था, तो एम इंटू you हो गया, ठीक है। इन दोनों की इक्वेट करोगे आप, चाहो तो यहाँ से वी की वैल्यू निकाल लो, तो हमने ये लिख दिया। अब हमें क्या करना है, एंगुलर मोमेंटम कंजर्व कराना है, किसके अबाउट, सेंटर ऑफ मास के अबाउट। तो आ जाओ भैया कर लेते हैं। तो अब मैंने बताया आपको कि अगेन वो एन एन का जो इफेक्ट आएगा टॉर्क का वो जीरो हो जाएगा पूरे सिस्टम पे, तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व करा सकते हैं। तो पहले सिस्टम में सिर्फ कौन चल रहा था, ये चल रहा था। इसका लाइन ऑफ मोशन जो ओ से है वो, वो आपका कॉन्सेंट्रिक नहीं है या कोलिनियर नहीं है ओ, ओ के लिए।
कुछ गैप आपको दिख रहा है, इसका मतलब इसका कुछ ना कुछ टॉर्क आएगा या मोमेंट आएगा, एंगुलर मोमेंट कुछ ना कुछ आएगा। तो बस हमारे पास एंगुलर मोमेंट जो आएगा इसका वो आएगा एम you into ये this perpendicular distance, जो कि यहाँ से ग्राउंड से था एच और ये हाइट था आर, तो ये बचेगा हमारे पास एच माइनस are, है ना। तो इनिशियल मोमेंटम कितना हो गया angular, M U H minus R. बाद में पूरा सिस्टम ही क्या कर रहा है, प्योर रोलिंग करते हुए चल रहा है। तो ऐसे सिस्टम के लिए हमारे पास क्या लिखना होगा, आ, जो है आ, आप लिख सकते हो कि सर यहाँ पे हम लिख सकते हैं इस सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए आप देखोगे कि सर सिस्टम में दो लोग हैं, एक तो ये बॉडी है ये वाली जो कि स्फीयर था, दूसरा ये पॉइंट ऑब्जेक्ट था। तो सर पॉइंट ऑब्जेक्ट का किसी पॉइंट के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर लिखना है या एक्सिस के अबाउट लिखना है तो उससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल लो। तो एक्सिस से तो सर ये है हमारी तरफ जो एक्सिस आ रही है वो है, उस एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस सर यही होगा, कैपिटल आर हो गया। तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा इस एक्सिस के about M capital R square, और ये पूरा जो बॉडी है इसका हो जाएगा sir two by five M R square, solid body है, सॉलिड स्फीयर है, तो ये आ गया, ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ गया सिस्टम का, इंटू ओमेगा कर दोगे तो क्या मिल जाएगा हमें, एंगुलर मोमेंटम मिल गया, ठीक है। अब बस हमारे पास सिर्फ क्या बचा है, कैलकुलेशन ही का ही काम बचा है। देखो अगर आप इसको सॉल्व करो, यहाँ तक हमारा हो गया था, ये मैंने वैल्यू पुट कर ली। अब यहाँ पे एम यू की जगह पे हमने क्या रख दिया, ये चीज़ रख दी, तो देखो यहाँ पर रख दिया M plus capital M into V into H minus R. V V equal to क्या लिख सकते हो, आर ओमेगा लिख सकते हो, एक ओमेगा से एक ओमेगा चला जाएगा, यहाँ बचेगा आर। अब इस आर और यहाँ पे देखो इन दोनों टर्म में आर स्क्वायर आ रहा है, तो अगर मैं आर स्क्वायर कॉमन ले लूँगा तो इस आर से ये आर जाएगा, बचेगा यहाँ पे आर। तो क्या बचेगा, R times two by five times capital M plus small M is equal to में M plus M H minus R, ये बचेगा। तो और इसको एलसीएम लोगे तो फाइनली ये बच गया हमारे पास। यहाँ सॉल्व करोगे तो एच बाई आर आ जाएगा ten M plus seven M upon five times capital M plus small M, है ना। तो एक लाइन का मैं आपको बस एक कैलकुलेट करने के लिए बस एक स्टेप छोड़ा है, एज एन एक्सरसाइज आप कर सकते हो। चूँकि यहाँ स्पेस की कमी थी इसलिए थोड़ा सा मैंने नहीं किया, बट वो आप कर सकते हैं बड़े ईजिली, क्योंकि अब तो बस वो कैलकुलेशन ही था एक स्टेप। और ये हमारा फाइनल आंसर आ गया जो कि हमारे ऑप्शन नंबर सी से मैच करता है। तो I hope ये पूरी बात आपको समझ में आई होगी बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।